अज मैं आपके लिए शेहनाज की कुछ क्रीम्स लेकर आई हूँ इसके बाड़े में आपको बताना जाती हूँ और यह शेहनाज का क्लेंजिंग मिल्क है शेहनाज हुसेन यह नाम के नाम से ही चलता है आपको पता है इसके प्रोड़ाक्ट बहुत अच्छी है जितनी इनका नाम चलता है और जितनी पुरानी है और प्रस्टिबल है तो इसलिए इसके बार में ज्यादा कुछ एक्स्प्रेइन नहीं करना पड़ेगा और वीडियो चालू करने से पहले में आपको बताना चाते हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे न्यूं है तो प्रीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा क्यों अच्छी लगे तो लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर भी जरू कीजिएगा तो चलते हैं अब हम वीडियो स्टार्ट करते है तो यह चेहनाज की क्रीम है का और यह सबसे पहले आपको इस क्लिंजर के बार में बताती हूं शेहना उसे इनका श्ला मून सेंडर वुट क्लिंजिंग लोशन है इस तरीके के पैक में आता है कि इस तरिके का पिखिए जब खायर देंवे ठीद्गेम्न के बहुत प्यारा है तो यह अलमस्टक्ट भी बहुत स्पार्ट बहुत अच्छा है आप नौर्मली अगर पालर नहीं जा पाते घर स्वालियर के सब्सक्राइब तो उसके लिए बैस्ट है और बखी तो इसका रिजल्ट आपको यूज़ करने से समझ में आ जाएगा यह से आपको उपन करके दिखाती दिखेंगा इस तरी किसी कैप है जिस तक किस बॉटल में आता है तो जैसे अपने इसमें आपको दिखाती हूं यह दिखेंगे इस्ट् सब्सक्राइब कर सकते हैं किसे अगर पांच से दस मिनट अगर आप पालत नहीं जाता रहे हैं अभी और खर पी अगर कर रहे हैं तो बहुत अच्छा रिजल्ट है इसका ठंड के लिए इस्टा बैस्ट क्योंकि ठंड में जैसे हमारी स्कील रुखी रुखी हो जाती है तो इसके रिजल्ट और आफ को समझ आएगा और समेरे ऑ और को समझाऊगा कुछ नहीं करना है इसके जनरल मुमेंट्से इस मोमेंट्स लेगा अगर आप इसे स्क्रीन में यूज करेंगे खुछ से भी अगर आप आला नहीं जाते हैं और खर पर अपनी स्कीर करना चाहते हैं तो इसके रिए सब बैस्ट ऑप्शन देखिए जिसमें मैंने नहीं यूज किया इस कंडिशन देखिए हैंड्स की अविस्ट मैंने भी यूज इसके कंडिशन देखिए तो इससे आपको समझ मैंगा कि इसका क्या रिजल्ट है और इससे अगर आप फेस को क्लीन करते हैं तो आपका फेस स्मूथ होता है इसमें चिक चिपाहट नहीं है चिकना पन नहीं है और स्कीन में ग्लो बहुत अच्छी आती है और बहुत फेसे लावा जैसे यह तो हो गया देख यह था और इसकी प्राइग्नेस बहुत अच्छी और यह इसकी शालाइफ प्लस की खरीन है शहास उस्ता है यह शालाइफ प्लस मॉस्तुराइजिंग फोग्रांते से कई लोग बोलते हैं ठंड है ठंड में हमारी स्कीन ड्राइव ह हो रही है हाड लग रही है तो हम इसकी क्यार कैसे करें तो आप यह दो चीजों से आप अपनी स्कीम को कफ की ज्यादा प्रोटेक्टिव रख सकते हैं एक आप क्लिंजिंग से आपके चाहरे पे जो भी डॉस्ट या पॉलुशन को भी एफेक्ट रहागा हो इसके करेगा और लिए शेहनाज उसेन की क्रीम का भी जोड है सब इसके बार में यहां पीछे पूली इसकी डिटेल लिखे हुए है और शेहनाज उसेन की के बार में जाधा डिटेल देना ज़रुर्द नहीं है क्योंकि यह ब्रांड और यह नाम शुरू से चलता है इसका पर आपको दिखा क्लिंजिंग को मैंने आपको यूज करके दिखाया अब यह है देखिए इसकी की मैं आपको दिखा रहे हो देखें मैंने इतनी क्वांटेटी में यह क्रीम ली है और मैं इससे भी आपके सामने रब करके दिखाऊंगी सुरी फ्रेंस तोड़ा खराब है इसलिए मैं वीडियो भी नहीं लापा रही थी इससे माइन मत करना आप जो मैं दिखा रहे हो प्लीज उसी पे कॉंसेट्रेट रिजेगा और यह दिखिए जनरली इस तरीके से नोर्मली मसाज हम घर पी कर सकते हैं अगर हम पालर नहीं ज कैसा हुआ है ऐसे काम इस अब कुछ भी लगाया है और आपके सामने मसाज कर यूं का तरीक्स्टे कैसा हुआ है आप सोची जब इसी में अच्छे से दस ते पंगर में अपने पीस पर प्लाई करती हूं और इसके बार में अपने पीस को साफ करूँगी तो मेरा पीस किता क्लीन एंड साफ लगीगा मेरा ही नहीं मतलब आप सब का भी और ये ठंट के लिए इस दा बेस्ट ऑप्शन है तो प्लीज आपके से एक बार ट्राई करके देखेगा और स्किन के लिए बहुत अच्छे है अगर आपके स्किन में पिल्मेशन या जूरियां टाई हो रहा है प्रॉब्लम हो रही है तो इसके लिए इसका बैस्ट ऑप्शन और इसमें इसे अपकरी टीशू से क्लियर करके दिखाते हूं यह है यह है यह टीशू समय से पहुंच दूंगी और अब आप इसका रिजर्व देखेगा जिस हैंद पर मैंने यूज किया आपको और जिस पर मैंने भी कुछ नहीं किया तो आपको समझ में आएगा तो इसलिए मुझे तो यह बहुत अच्छी लगी है और मैं इसे उसदरती हूं अकर आप भी ठर में अपने स्कील को फटने से और हाडोने से बचाना चाहते हैं उसकी स्मूथनेस पर क्राह रखना चाहते हैं तो प्लीज आप भी अपने घर पर आप इसकी मंगवाएगे और इससे यूज करें आज कि वीडियो में इतना है मिलते ह आने वाली नेक्स्ट वीडियो पे और अगर आप और भी कुछ उसे ब्यूटी रिलेटेड या कुछ और भी जाना चाहें तो आप मुझे सकते हैं मैं बिल्कुल आपको बताऊंगी और आज की वीडियो के मैं आज इत्ताई लेकर आई थी और आप एक बार इसे जरूर आई क आप इसके बार में ज्यादा एक्स्प्लेंड या पताने की जोड़त नहीं है और मैंने असका आपको डैमो भी दिखा दिया डेके हैं और इस तरीके से एकर रिज्श करते हैं तो आपकी स्कीन बहुँदा ज्यादा स्मूथ और शाइन करेगी तो, thanks बाँ बाई आजिक की वीडियो में टाई